मिंकू मोर एगो पेड़ के भीरी बैठल रहे। चुन्नू मुन्नू दूनो चिड़िया ओकरा लगे अइली सन।
मिंकू काका, हमनी के एगो कहानी सुनाई ना। तहार कहानी हमनी के बहुत अच्छा लागेला।
ठीक बा बच्चा, हम तहरा के एगो ऐसन कहानी सुनाईब जैसे तहरा लोग के पता चली कि हमनी के डर भी कभी कभी हमनी खातिर अच्छा होखेला। त सुना, एगो तोता रहे जेकर नाम रहे चिरकुट। लेकिन जब से ऊ पैदा भइल रहे ओकर जीवन में एक्के गो परेशानी रहे।
का परेशानी रहे काका?
अरे सब्र करा, बता रहल बानी। बहुत बोलेलू, बीच में टोकल मत करा।
हाँ, हम कहले रही कि जब काका कहानी सुनावस तब बीच में ना बोलल करे।
हाँ, तो ऊ तोता के जीवन में ई समस्या रहे कि ऊ जब से पैदा भइल रहे तो ऊ बोल ना पाइल, ओकरा से बोलल ना जात रहे। एक दिन चिरकुट डाल पर बैठल रहे और आसपास के बैठल पक्षी फल खात रहे।
इ पक्षी केतना बढ़िया बढ़िया फल खा रहल बाड़े सन। काश हमरो अइसने फल खाए के मिलित।
पंछी चिरकुट के देख के कहलस,
अरे अरे देखा जा, ई चिरकुट तोता के देखा जा। ई ऐसन तोता ह जौन बोल ना पावेला।
हम पहिले कभी भी ना बोले वाला तोता देखलही ना रही। अइसन तोता भी होखेला का?
<laughs> चिरकुट का देखा तारा? का तहरा भी फल खाए के बा? अच्छा ल फल खा ल, ल ल।
चिरकुट फल लेवे खातिर आगे बढ़ल। ऊ पक्षी फल वापस खींच लेलस।
हाँ, इतना जल्दी भी का बा चिरकुट? चला गाना तो गा के दिखावा। सुन ले बानी तहार गला बहुत सुरीला बा। <laughs>
ऐसन बोल के सब पक्षी हंसे लगलन स, पर चिरकुट बहुत ही उदास हो गईल और उड़ के दूसर पेड़ पे चल गईल। तब चिंकी चिड़िया उड़ के चिरकुट के पास आईल। हम कुल बात सुन लेले बानी जौन उ पक्षी तहरा के कहत रहन स, पर तू बुरा मत मनिहा। चिरकुट के आंख से आंसू बहत गईल।
<laughs> बुरा कइसे ना मानी, लोग इहे बात के ताना देवत रहेले कि हमार आवाज नइखे, एमे हमार का गलती बा।
चिंकी कहलस, हम तहार मदद कर सकेनी। हम ऐसन पक्षी के जानी ना जौन तहार मदद कर सकेला।
अच्छा, का अइसन सच में हो सकेला? का हम सच में बोल सकतानी?
हाँ भैया, काहे नइखे हो सकत। तू हमरा साथे चला, तू बोलबा भी और बाकी सब जानवरन से बात भी करबा। काली पहाड़ी लगे बरगद के पेड़ पर जौन उल्लू काका रहेले वो बहुत अच्छा वैद हवन। ऊ तहार मदद जरूर करिहन।
दोनों उड़ के उल्लू वैद्य के पास गइलन स। काका, एकरा के देखी, का एकर आवाज आ सकेला? का ई बोल सकेला?
यहाँ आवा, मुंह खोल के दिखावा।
चिरकुट आपन मुंह खोल के उल्लू काका के दिखौलस। उल्लू देख के कहलस,
हम्म, एकर आवाज ए से ना आइल कि कबो बोले के कोशिश ही नइखे कइले। एकर गला औरी जीभ त सही बा, लेकिन जाम हो गइल बा।
काका, एकर मम्मी पापा बचपन में ही चल गइलन जा। बाकी तोता सब एकरा के साथ ना रखलन सा। एही खातिर ही बोलल ना सिखले होखी। शायद एही खातिर काका ई बोले के कोशिश भी ना कैलस।
हम्म, बचपन में केहू बोले के नइखे सिखौले, एही से ही ऐसन बा। एकर इलाज करे खातिर काला शहतूत औरी काला अमरूद के जरूरत पड़ी, जे तहरा लेके आवे के पड़ी।
रउआ ओकर चिंता ना करी, हम वो लेके आईम।
ना ना, जेकर इलाज करे के बा उहे जाके काला शहतूत आ अमरूद लेके आई।
पर काका, काला शहतूत के पेड़ जहाँ पर बा उहवा पर कौआ रहेलन स औरो बहुत ही दुष्ट हवन स। बाकी पक्षियन के परेशान करेलन स।
लेकिन ओकरा त ओही जे जाए के पड़ी, दोसर कौनो रास्ता नइखे।
तब चिरकुट उड़त उड़त काला शहतूत के पेड़ के भीरी चल गई। चिरकुट उड़त उड़त सोचलस,
ई कैसन मुसीबत में डाल देले बाड़े। हमरा त ऐसा ही कौआ सबसे डर लागेला। अब हमरा उन्हीं के सामना करे के पड़ी।
पेड़ के भीरी पहुंच के
अरे लागता कौनो कौआ ओइजा नइखे। जल्दी से शहतूत तूर के भाग जाई।
चिरकुट अपन चोंच में दो तीन गो शहतूत दबा लेलस और जैसे ही पीछे के तरफ घुमलस ओकरा के कौआ घेर लेलन स।
गुंगा तोता का हाल बा रे? तू चोरी कइल भी सीख गइल बारे।
चिरकुट कुछो न कहलस और उड़े लागल। तब कौआ ओकर पंजा पकड़ के काले गुफा के अंदर ले गइलन स और दरवाजा बंद कर देलन स। अंधेरा में चिरकुट डेरा गई। तब कौआ बाहर से कहलन स,
अब एगो सांप आई औरी तहरा खा जाई।
ऐसन बोल के एगो मोटा रस्सी चिरकुट के ऊपर फेंकलन स। चिरकुट के लागल के सांप आ गईल। चिरकुट सांप के डर से चिल्लाए लागल।
बचाओ बचाओ बचाओ।
ओकर डर से ओकर आवाज आ गईल। तब उल्लू काका आके ओकरा के काली गुफा से बाहर निकाल देलन। चिरकुट कुल किस्सा काका के सुनौलस।
हम्म, हमरा पता चल गईल रहे कि तू कभी बोले के कोशिश नइखिस कइले, एही से हम तहरा के कौआ के पास भेजले रही, काहे कि ऊ सब पक्षी के साथे ऐसा ही करेला। हम जानत रही कि तहरा आवाज के वापस ले आवे के बस यही एगो तरीका रहे। जैसे ही तू डर गईले त तू अपन जान बचावे खातिर चिल्ला दिहले।
हाँ काका, तू सही कहला, यही वजह से हमार आवाज आ गई। चिंकी बहन, तहार बहुत बहुत धन्यवाद जे तू हमरा के एइजा लेके आइलू।
ई त हमार फर्ज रहे और केहू ठीक ही कहले बा, कभी कभी डर भी लोगन खातिर फायदेमंद हो जाला।
त चुन्नू मुन्नू, तू लोग का सिखला और ई कहानी कैसन लागल?
कहानी बहुत अच्छा लागल काका, और हमनी के सीखनी जा कि डरना भी बहुत जरूरी होखेला। डर से हिम्मत आवेला ओकरा से लड़े खातिर।
अच्छा काका, अब हमनी के जातानी जा, फिर आइम जा रउआ लगे।